है युट्यूब चैनल चंदर मैंत्माटिक्स क्लास इस वीडियो में आपने हों को साथ आपने हों जोब चैनल और संधों क्यान विस सब्सक्राइब तो यहां to n, ठीक है, k, अब जनरेटिंग फंक्शन फोर दिज नम्बर्स क्या हो जाएगा हम यहाँ पर fx is equal to summation, ठीक है, sn x to the power n, n greater than equal to 0, ठीक है, जनरेटिंग फंक्शन क्या होता है, ठीक है, तो कीसी सिक्वेन्स के लिए, जनरेटिंग फंक्शन हम साणव है, यहाँ पर सिक्वेन्स के रूप में क्या है हमें, ठीक है, यह नचेरल नमबर का, ठीक है, इसी के लिए हम यहाँ पर पहले जनरेटिंग फंक्शन प्राप्ट कर लेंगे ठीक है और इसी की सहता से हम एसन का वैल्यू बताएंगे ठीक है तो यहाँ पर जनरेटिंग फंक्शन फोर इस नमबर क्या हो जाएगा fx is equal to summation sn x to the power n greater than equal to 0. now sn is equal to sn minus 1% since the sequence satisfies the recurrence multiplying by x to the power n and summing over n greater than equal to 0 तो है दो नो तर फंक्शन प्राप्ट कर देना है और से 0 से लेकर n तर सम कर देना है तो यहाँ summation sn x to the power n is equal to summation sn minus 1 x to the power n plus summation n x to the power n n greater than equal to 0 अब लेटर सच्चिंगे एसनी इकोल तो जिरो फोर और एंड लेस देन जिरो देन एफ एक्स यहाँ पर इसकी जगा sn minus 1 x to the power n minus 1 तो कि एगए n greater than equal to zero तो जाइब लेटर समेशन अच्छिंग्ट एफ टो जिरो फिरो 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 प्राप्ट समेशन sn x to the power n n greater than equal to 0 तो फिरो फिरो जिरो जिरो उन्हाँ पर इसक्ष्ण पर गान एफस्थ माना है फिरो प्रास्ट्स XFX को left side में लेंगे तो minus XFX हो जाएगा is equal to summation nx to the power n n greater than equal to 0 तो अब यहाँ पर FX common निकाल लेंगे तो FX1 minus X is equal to summation nx to the power n n greater than equal to 0 तो FX is equal to क्या हो जाएगा 1 by 1 minus x summation nx to the power n n greater than equal to 0 तो नाँ 1 by 1 minus x is equal to क्या summation nx to the power n n greater than equal to 0 तो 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 यहाँ पर differentiating and multiplying by x हम क्या प्रापत होता है x by 1 minus x ka whole square is equal to summation nx to the power n n greater than equal to 0 तो FX is equal to हमें क्या मिलता है 1 by 1 minus x summation nx to the power n n greater than equal to 0 is equal to 1 by 1 minus x अब इसका value हमें क्या मिला है x by 1 minus x ka whole square क्याएगा 1 minus x ka whole square मिला है इसका value तो इसकी जगा हम इसे लिख देंगे ठीक है is equal to 1 into x, x y इन दोनों को मिल्टिप्लाइ कि रहेंगे तो 1-x का हॉल क्यों अब डिकंपोजिंग एफ इंटो पार्शिल फ्रेक्शन में तो यह किस रोप में आएगा fx is equal to minus 1 by 1 minus x का हॉल स्कार फिर plus 1 by 1 minus x का हॉल क्यों अब since 1 by 1 minus x का x all to the power k is equal to क्या होता है summation n plus k minus 1 k minus 1 x to the power n ठीक है n greater than equal to 0 मतलब यह combination के form में लिखा हुआ है ठीक है तो so इसी क्या धार पर हम इसका value और इसका value निकाल लेंगे मतलब इस रूप में लेंगे से minus 1 by 1 minus x का हॉल स्कार is equal to क्या हो जाएगा summation n greater than equal to 0 यहां minus k की जगा हम क्या देख रहे हैं के की जगा टू आरा तो के की जगा टू पूट करेंगे तो यह n plus 1 हो जाएगा यह बन हो जाएगा एक स्ट्रीपावर एं ठीक है फिर इस इकल तो summation n greater than equal to 0 minus यह क्या हो जाएगा n plus 1 एक स्ट्रीपावर n1 इसका वैल्यू कमिनेशन को जाहे हम एन सी आर के फर्मूला पर इसे हम तो रहेंगे तो तो यह क्या हो जाएगा minus n plus 1 into x to the power n फिर अब इसे भी हम ठीक है इस रूप में ले आते हैं 1 by 1 minus x all q is equal to क्या हो जाएगा summation n greater than equal to 0 ठीक है यहां पर यूशी तरह से एन प्लस अब 3 की की जगा क्या एगा 3 to 3-1 तो एन प्लस 2 और फिर नीचे में 3-1 यानी 2 ठीक है x to the power n तो यह summation n greater than equal to 0 तो अभी यहां पर भी ncr को हम इस रूप में तोड़ लेंगे ठीक है n plus 2 into n plus 1 by 2 into x to the power n ठीक है तो इसके बाद जब मैं हुआ value मिल जाएगा तब लिए हैंस fx is equal to summation ठीक है यहां पर इसमें हम fx is equal to this में यहां इसका value हमें जो मिला है ठीक है summation के टर्म में इस तरह से इसका भी value जो मिला है यहां पर लिखते हैं तो fx is equal to summation minus n plus 1 x to the power n ठीक है प्लस summation n plus 2 into n plus 1 by 2 x to the power n ठीक है एन ग्रेटर देन एक्वल टू जीरो फिरिया summation n greater than equal to 0 अब एक्स to the power n common निकाल लेंगे ठीक है और एक प्रैकेट के अंदर में इन दोनों को add करते भी लिखते हैं ठीक है फिर यहां पर summation n greater than equal to 0 यहां ले ले लेंगे उसके बाद इसे simplify करते हैं हम ठीक है simplify करते हैं जाने पर हमें क्या मिलता है यहां पर n into n plus 1 by 2 x to the power n तो अब जिदी हम इसकी तुलना करें equation 1 से equation 1 में क्या था हमें fx is equal to summation s n x to the power n n greater than equal to 0 हमें यहां क्या मिलता है fx is equal to summation n into n plus 1 by 2 x to the power n n greater than equal to 0 तो देखा जाये तो हमें यहां पर s n की जगा क्या प्राप्ट थो रहा है ठीक है s n की जगा में n into n plus 1 by 2 प्राप्ट थो रहा है यही तो हमें प्राप्ट करना था ठीक है so comparing with equation 1 ठीक है s n is equal to n into n plus 1 by 2 okay students thanks for watching